50 हॉर्स पावर की श्रेणी में स्वराज का ये पहला ऐसा ट्रैक्टर है जो कि चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी के साथ में 207 न्यूटन मीटर की दमदार टॉर्क के साथ में आता है।
Single acting hydraulic power steering मिल जाती है।
ट्रैक्टर में कंपनी ने जो है आपको heavy duty straight forward adjustable front axle offer किए हुए हैं।
इस ट्रैक्टर में
हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर यदि डुअल पंप की बात करें तो इसमें जो है स्वराज ने लेटेस्ट समय के सबसे ज़्यादा ऑयल सप्लाई करने वाले 50 हॉर्स पावर की श्रेणी में पंप लगाए हुए हैं जो कि 32 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल की सप्लाई करते हैं, जिससे आपको हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर मिलती है शानदार पचास हॉर्स पावर की श्रेणी में इंडिया के सबसे ज़्यादा शानदार परफॉर्मेंस करने वाले heavy duty company fitted dual distributor ball में मिल जाते हैं।
परफॉर्मेंस ट्रैक्टर के
यदि हम रेयर एक्सल के अंदर बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको ट्रैक्टर में बुल ड्राइव वाला रेयर एक्सल ऑफर किया हुआ है।
नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम लेकर आए हुए हैं स्वराज के द्वारा इंडिया में रिसेंटली लॉन्च पचास हॉर्स पावर की श्रेणी में सबसे बड़े इंजन चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी के साथ में आने वाले 208 न्यूटन मीटर के टॉर्क जनरेट करने वाले एक ऐसे पावरफुल ट्रैक्टर का फुल रिव्यू वीडियो जो कि 50 हॉर्स पावर की श्रेणी में स्वराज का सबसे ज़्यादा डिमांडिंग और बिकने वाला ट्रैक्टर है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इस ट्रैक्टर का फुल रिव्यू करेंगे। उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। इस ट्रैक्टर में सबसे पहले बड़े बदलाव के अंदर यदि हम बात करें तो इस ट्रैक्टर के इंजन को बहुत ज़्यादा मजबूती करने के लिए, मजबूती प्रदान करने के लिए कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के इंजन में मतलब जो पॉइंटिंग है बहुत शानदार तरीके से दे दी है, जिससे इस ट्रैक्टर की मजबूती जो है अब बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो चुकी है। साथ ही स्टीयरिंग के अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में single acting hydraulic power steering दी हुई है और इस ट्रैक्टर में जो है कंपनी ने आपको single acting hydraulic power steering के साथ में सेपरेट ऑयल बॉक्स भी ऑफर किया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर के स्टीयरिंग में सेपरेट ऑयल जाता है, जिससे इस ट्रैक्टर की स्टीयरिंग लंबे समय तक स्मूथ परफॉर्मेंस के साथ में वर्क करती है। और यहाँ पर यदि हम इस ट्रैक्टर में एयर क्लीनर के अंदर बात करें तो इंडिया का सबसे ज़्यादा success three stage weight type air cleaner जो है आपको इस ट्रैक्टर में देखने के लिए मिलता है। फ्रंट एक्सल के अंदर यदि हम बात करेंगे तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में इस श्रेणी के सबसे ज़्यादा हैवी ड्यूटी स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे वाले adjustable type company fitted front axle offer किए हुए हैं। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में जो कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में डुअल पंप ऑफर किए हैं, डुअल पंप ऑफर किए हैं, इसमें जो है आपको सेपरेट सेपरेट पंप देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें आपको 32 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल की सप्लाई मिलती है, जिससे आपके ट्रैक्टर की हाइड्रोलिक और साथ में स्टीयरिंग लंबे समय तक शानदार परफॉर्मेंस के साथ में स्मूथ परफॉर्मेंस करती है। यहाँ पर जो है स्वराज ने आपको इस ट्रैक्टर में सेपरेट ऑयल बॉक्स दिया हुआ है। और यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर में सेल्फ स्टार्टर मोटर की तो 12 वोल्ट 2 किलो वाट की जो है आपको इस ट्रैक्टर में सेल्फ स्टार्टर मोटर देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही इस ट्रैक्टर में कंपनी ने जो है आपको side shift battery box offer किया हुआ है, जिसमें आपको 12 वोल्ट 100 एएच की बैटरी देखने के लिए मिलती है। और इस ट्रैक्टर के यदि हम बात करें दोस्तों रेडिएटर के अंदर, तो आइए ले चलते हैं आपको इस ट्रैक्टर में फ्रंट की तरफ।
तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं, रेडिएटर के सामने काफ़ी बड़ा स्पेस और गैप मेंटेन करके रखा हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर के रेडिएटर में पर्याप्त मात्रा में हवा लगे, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन बेटर कूलेंट सिस्टम के साथ में परफॉर्म करता है। फ्रंट में यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर में तो स्वराज का जो है आपको इस ट्रैक्टर में डेलिकेटेड लुक देखने के लिए मिलता है। दो हेलोजन लाइट मिल जाती हैं जो कि नाइट के अंदर आपको काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी देने वाली हैं। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में फ्यूल इनलाइन पंप की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में बॉस कंपनी का फ्यूल इनलाइन पंप जो है आपको इस ट्रैक्टर में ऑफर किया हुआ है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में वाटर सेपरेटर की पोजीशन मिल जाती है और यहीं पर जो है ठीक बाजू में आपको इस ट्रैक्टर के डीजल फिल्टर की पोजीशन देखने के लिए मिलती है। दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि हम इंजन की बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको 50 हॉर्स पावर श्रेणी का सबसे बड़ा चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी का three cylinder water coolant four stroke direct injection naturally aspirated 50 horse power का इंजन मिल जाता है, जो कि ऑलमोस्ट 208 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। साथ ही इस ट्रैक्टर का इंजन दो पाँच सौ चालीस से लेके ऑलमोस्ट 2000 रेटेड स्टैंडर्ड आरपीएम तक वर्क करता है। और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर जो हम फुल रिव्यू कर रहे हैं ये है स्वराज का सात सौ चवालीस X T four star. Front में यदि हम इस ट्रैक्टर में लुक की बात करें तो स्वराज का डेलिकेटेड लुक देखने के लिए मिलता है। राइट तरफ भी जो है आपको इस ट्रैक्टर में स्वराज के सात सौ चवालीस एक्स टी फोर स्टार और आरपीडीयू की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है। और जो है आपको इस ट्रैक्टर में रेड और वाइट कलर का जो कॉम्बिनेशन है बहुत ज़्यादा शानदार लगता है। ऑन डिमांडिंग जो है कंपनी ने डीलरशिप में इसको बुलवाया गया है। इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें दोस्तों टायर साइज को लेके तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में सी एट का टायर ऑफर किया हुआ है, जो कि सात पचास बाय सोलह टायर साइज के साथ में आता है। पिछले टायर के अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ भी जो है आपको इस ट्रैक्टर में सी एट का टायर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि चौदह नौ अट्ठाईस टायर साइज के साथ में आता है। इस ट्रैक्टर में जो है आपको फुट स्टेपर स्वराज का डेलिकेटेड देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लाइफ के लिए जाना जाता है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ब्रेकिंग लाइट और इंडिकेटर का परफेक्ट कॉम्बिनेशन, तीन जगह से सपोर्टिंग बार वाला heavy duty company fitted passenger grab handle. साथ ही इस ट्रैक्टर में जो है आपको ऑलमोस्ट पचपन लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाती है, जिसको एक बार फुल कराने के बाद दिन भर ये ट्रैक्टर बड़े आराम से चलता है। इस ट्रैक्टर में इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन की बात करें तो इंजन के अंदर दो सौ संतावन और पीटीयू के अंदर अड़तीस दशमलव आठ, तैंतीस दशमलव आठ किलो वाट का इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन मिल जाता है। साथ ही इस ट्रैक्टर में बात करेंगे ऊपर के तरफ के और भी ज़्यादा फीचर्स की। उससे पहले अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की यदि हम बात करें तो यहाँ पर टोटल जो है आपको एनालॉग टाइप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जिसमें आपको ट्रैक्टर के temperature, battery service reminder, RPM, साथ में फ्यूल इफिशिएंसी जैसी इन्फॉर्मेशन आपको इस ट्रैक्टर के एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही इस ट्रैक्टर में ड्राइवर के राइट तरफ बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के डीसी और पीसी लीवर मिल जाते हैं। मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट टूल बॉक्स मिल जाता है।
ब्रेकिंग के अंदर बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको oil immerse multiplated disc brake मिलते हैं, जिससे आपको ब्रेकिंग वगैरह की जो परफॉर्मेंस है बहुत शानदार देखने के लिए मिलेगी। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ जो है आपको इस ट्रैक्टर में 540 स्टैंडर्ड आरपीएम में वर्क करने वाला विथ रिवर्स पीटीओ जो है आपको इस ट्रैक्टर में देखने के लिए मिलता है। साथ ही टूल वगैरह स्टोरेज करने के लिए यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में फाइबर का टूल बॉक्स ऑफर करता है स्वराज। इस ट्रैक्टर में यदि हम गियर की बात करें तो कॉम्बिनेशन मिलता है स्लाइड मैक्स और कांस्टेंट मैक्स का, जिसके अंदर आपको आठ फॉरवर्ड दो reverse fully centre shift gear box देखने के लिए मिलता है। मेन गियर में नंबर ऑफ गियर चार मिल जाते हैं, रेयर्स का गियर मिल जाता है और साथ ही में यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में लो हाई का गियर ऑफर किया हुआ है। आइए हम आपको इस ट्रैक्टर का साउंड और साथ में आरपीएम चेक कराते हैं। टर्निंग की यदि हम बात करें 50 हॉर्स पावर के सेगमेंट में कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में बहुत शानदार टर्निंग रेडिएशन ऑफर किया हुआ है। आरपीएम की बात करें 2000 रेटेड क्लेम करती है कंपनी। स्वराज का dedicated sound, engine cut off lever यहाँ पर मिल जाता है। ये तो हो गई दोस्तों ऊपर के फीचर्स की बात। आइए ले चलते हैं अब नीचे की तरफ, बात करेंगे इस ट्रैक्टर के पिछले हिस्से में मिलने वाले फीचर्स की। तो पीछे की तरफ जो है आपको इस ट्रैक्टर में स्वराज का डेडिकेटेड लुक देखने के लिए मिलता है, जहां पर फीचर्स भी आपको शानदार देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में heavy duty company fitted dual distributor ball भी मिल जाते हैं, जिससे आप एमबी प्लाऊ, रिवर्सिबल प्लाऊ जैसे बड़े-बड़े संयंत्रों को ऑपरेट कर पाएंगे। इस ट्रैक्टर के फेंडर ना फैलें इसलिए कंपनी ने हैवी ड्यूटी पाइप अटैच करके दी हुई है। साथ में रिफ्लेक्टर की पोजीशन, दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज और टॉपलिंग के अंदर जो है आपको इस ट्रैक्टर में तीन पॉइंट मिलते हैं, जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। साथ ही इस ट्रैक्टर में बात करें पीटीयू को लेके तो ये ट्रैक्टर आता है 50 हॉर्स पावर के साथ में। इस ट्रैक्टर में मिलता है चवालीस हॉर्स पावर का multi gear speed with reverse PTO. साथ ही कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में बुल ड्राइव गियर वाला रियर एक्सल ऑफर किया हुआ है। लिफ्टिंग कैपेसिटी को लेके बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको ऑलमोस्ट 1700 से के 1800 केजी की बेहतर क्षमता वाली लिफ्ट कैपेसिटी ऑफर करता है स्वराज। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ब्रेकिंग लाइट और इंडिकेटर का साम कॉम्बिनेशन और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में चौकोर वाली हेलोजन लाइट देखने के लिए मिलती है, जो कि नाइट के अंदर आपको काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी देगी। साथ में नंबर प्लेट के लिए भी कंपनी ने जो है अब आपको इस ट्रैक्टर में प्रोविजनल ऑफर कर दी है। तो दोस्तों ये थी स्वराज की तरफ से आने वाले स्वराज सात सौ चवालीस एक्स टी पचास हॉर्स पावर के रेड वाइट कलर कॉम्बिनेशन का फुल रिव्यू वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।